मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के बटन को प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम, सब लोग कैसे हैं? आज हम बनाएंगे 15 से 20 लोगों के लिए Degi Qorma। घर में बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। मैंने लिया है 5 किलो चिकन, 1.5 किलो मैंने प्याज कटिंग करके रखी है, 1 किलो मैंने टमाटर कटिंग करके रखे हैं, एक प्याली लेंगे हम लहसुन अदरक का पेस्ट, 6 चम्मच लेंगे हम सुरख मिर्च का पाउडर, 6 चम्मच लेंगे हम नमक, 4 चम्मच लेंगे हल्दी पाउडर, 4 चम्मच लेंगे हम धनिया पाउडर। एक पतीले में 2 गिलास पानी शामिल करेंगे। अब हम इसमें प्याज डालेंगे। अब हम इसमें टमाटर शामिल करेंगे। अब हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल करेंगे। अब हम इसमें सुरख मिर्च का पाउडर शामिल करेंगे। अब हम इसमें नमक शामिल करेंगे। अब हम इसमें धनिया पाउडर शामिल करेंगे। अब हम इसमें हल्दी पाउडर शामिल करेंगे और अच्छा सा मिक्स करेंगे और आधे घंटे के लिए पकने के लिए रख देंगे। देखिए हमारा अच्छा सा मसाला तैयार हो गया है। अब हम मसाले को ग्राइंड करेंगे। देखिए कितना अच्छा मसाला ग्राइंड हो गया है। अब हम चिकन को फ्राई करेंगे। चिकन को थोड़ा-थोड़ा करके फ्राई करेंगे, इकट्ठा नहीं डालना। लाइट गोल्डन करना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना ताकि जूसीपन ख़त्म ना हो गोश्त का। अब हम पतीले में घी शामिल करेंगे। चिकन हमारा फ्राई करके हमने रख लिया। देखिए कितना लाइट गोल्डन रखा है। अब हम इसमें ग्राइंड किया हुआ मसाला शामिल करेंगे। अब हम अच्छा सा मसाला भून लेंगे। अब हम इसमें 1 किलो दही शामिल करेंगे। दही शामिल करने के बाद हमारा फ्राई किया हुआ चिकन हम इसमें शामिल करेंगे ताकि अच्छा सा चिकन हमारा पक सके। 3 चम्मच लेंगे हम काली मिर्च कुटी हुई, 8 से 10 अदद लेंगे हम आलू बुखारा, थोड़ी सी लेंगे हम इमली, 5 से 6 अदद लेंगे हम छोटी इलायची, चंद पत्ते हम पुलाव के लेंगे, 2 अदद हम बादियान फूल लेंगे, 2 जायफल लेंगे और थोड़ी सी जौंतरी लेंगे। कोरमे का मसाला शामिल करेंगे और आधा पाव मैंने लिए हैं बादाम, भिगो कर रखे थे और कटिंग कर लिए हैं मैंने।
जायफल जोतरी को मैंने पीस लिया है। जब दही का पानी आधा खुश्क हो जाएगा, अब हम चिकन में शामिल करेंगे। देखिए कितना ज़बरदस्त हमारा कोरमा तैयार हुआ है। आप इस मेथड से, आप इस मेथड से पूरी देग भी पका सकते हैं, दो पतीलों में बआसानी बन सकती है। घर में ज़रूर बनाइएगा, बहुत आसानी से बनता है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। नान के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं, बहुत ही मज़े का लगता है। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।